नोहिंसा को लेकार सीए मनोहर लाल खटर ने कहा नोहिंसा एक बड़ी साज़िश का हिस्सा है दोशी पाये जाने वालों को बक्षा नहीं जाएगा हम जनता की सुरक्षा के लिए प्रतिबद हैं नोहिंसा परानिल विच ने कहा मैंने मोनू मानेसर का वीडियो देखा मोनू मानेसर दंगा के लिए नहीं कर रहा था अभी हालात सामाने है जरूरत पड़ी तो और सुरक्षा बढ़ाएंगे नोहिंसा के बाद एक पुलिस हर्याना में अभीता का चोवालेस एफायार दर्ज हुई है सिर्फ नोहिं में बाईस एफायार दर्ज अभी तक 116 लोगों की गिरफतारी हुई नोहिंसा मामले पर डेप्टी सीम दुश्यन चोटाला ने कहा दंगा फैलाने वाले किसी भी पार्टी या किसी भी सबुदाय से हो उन्हें बक्षा नहीं जाएगा दुश्यन चोटाला ने कहा आयोज़कों ने भीड को लेकर सही जानकारी नहीं दी थी, आयोज़कों ने सही इन्पुट प्रिशासन को नहीं दिया था हर्याना में नुह के बाद पलवाल गुरुग्राम में भी हिंसा, गुरुग्राम के सेक्टर सत्तर में आग जड़ी, उपद्रवियों ने कई दुकान में आग लगाई, नुह सोहना में हिंसा के बाद 6 जिलो में धार 144 लागू, हिंसा के विरोध में आज वजरंग दल करेग गुरुग्राम के बाद शापूर एलाके के कई दुकानों में आग जड़ी, हिंसा के बाद बाद शापूर में आरए फ का फ्लगमार्च, पुलिस ने शान्ती बना रखने के अपील ची गुरुग्राम के बाद शापूर से हिंसा के बाद लोगों का पलायन जारी हिंसा के बाद घरों में लटक रहे ताले घर छोड़कर सुरक्षित जगों पर गए नोहिंसा में फिरोसपूर जरका विधायक का नाम विधायक ममन खान पर हिंसा भढ़काने का है आरो मोरु मानेसर को भी तलाश रहे पुलिस नोहिंसा का असर राजस्तान के भरतपूर तक पहुंचा भरतपूर के चार तहसिल में फिर से इंटेनेट बन आज सुबह 6 बजे से कल सुबह 6 बजे तक रहेगा इंटेनेट बन नोहिंसा के चश्मदीद का टीवी नाइन से बातचीत हुई है यातरा के दौरा नहीं थे कोई भी पुलिस कर्मी अस्पताल की छटों से हो रही थी पत्थर वाजी हरियाना पुलिस के मताबिक हिंसा में होमगाट के दो जवानों समेच 6 लोगों की जान गई है 19 पुलिस कर्मियों समेच 26 लोग घायल हुए है 116 लोग अभी तक गिरफतार कर लिए गए प्रधान मंत्री मोदी की अध्यक्षता में सभी वरिष्ट मंत्रियों के साथ बैठक शुरू मीटिंग में रक्षा मंत्री राजना सिंग, ग्री मंत्री आमित शा, परला जोशी, प्यूश गोयल, अर्जुन राम मेगवाल, निर्मला सीता रमन सभी मौजूद सीबियाई ने डिल्ली के पूर्व डेपटी सीएम मनीश सिसोदिया की जमाना त्याचिका का विरोध किया है, सिसोदिया आपराधिक साज़िश में शामिल है पॉलिवुड के मशूर आर्ट डारेक्टर नितिन देसाई ने खुद कुशी कर ली है, अपने स्टूडियो में फांसी के फंदे पर लटकते पाए गए आर्ट डारेक्टर नितिन देसाई डिल्ली सेवा बिल पर आज लोग सभा में होगी बहस, बीजेपी ने अपने सांसदों के लिए जारी किया विप, विपक्ष बोला ये संघिय धाचे पर हमला है आज कॉंग्रेस अध्यक्ष मल्ली कारजुन खरगे के नेतरित्व में राश्पती द्रौबदी मुर्मू से मिलेंगे विपक्षी कट बंधन इंडिया के नेता मनीपूर के मुद्दे पर मुलाकात होनी है दो दिनों के मनीपूर दोरे पर गए थे विपक्ष के 21 सांसद पी जेपी ने शुरू की मिशन 2024 की तैयारी पीएम मोदी आज फिर करेंगे एंडिया सांसदों के दो ग्रूप्स के साथ चुनावी मंथन पी-एम की मीटिंग शाम साथ बजे महराश सदन में होगी काशी, गोरकपूर और अवद के सांसद बैठक में शामिल होंगी जमू कश्मीर से अनुछे 370 हटाने के खिलाफ दायर याचिकाओं पर आज सुप्रीम कौट की समयधानिक पीच सुनवाई करने जा रही जमू कश्मीर में सेना को मिली बड़ी काम्याबी सुरक्षा बलो में बारा मुला से लशकरे तैबा के दो हाइब्रिड आतंकवादियों को गिरफतार किया है भारी मातरा में गोला बारूद भी बरामत किया गया हिमाचल प्रदेश के सोलन में लैंड स्लाइड लैंड स्लाइड के बाद कालका शिमला हाईवे पर गिरा पहाड का एक बड़ा हिस्सा मलबा गिरने के बाद आवा जाही बंद पुने के इंदापोर इलाके में कुवे में फसे 4-5 मजदूर कुवे की दिवार निर्माण के दोरान मलबे में दबे मजदूर दिवार धई मजदूरों को निकालने में रेस्क्यू टीम जुटी उत्तराखन के कई जिलों में भारी बारिश का अलर्ट मौसम विभाग ने देहरादून पौडी नैनिताल चमपावत और उधम सिंग नगर में भारी बारिश की आशंका चताई